Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग बेसिक भाग करना सीखेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए दोस्तों, हम आठ से आठ सात पाँच चार तीन में भाग देंगे। तो भाग देने का कॉन्सेप्ट देखिए, यहाँ जो आठ है ये भाजक है और यहाँ जो ये संख्या है ये हमारा भाज्य है। तो हम आठ से इन सभी संख्या में भाग देंगे, यानी यहाँ पाँच अंकों की संख्या में हम एक अंक से भाग देंगे, यानी आठ से भाग देंगे। तो अब देखिए भाग देने का कॉन्सेप्ट, यहाँ क्या है, एक अंक है आठ और यहाँ पाँच अंक है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ हमारा भाजक में एक अंक की संख्या है, तो यहाँ भी हम ये जो भाज्य है इसमें भी एक अंक में भाग लगाकर देखेंगे लग रहा है कि नहीं। अगर नहीं लग रहा है तो फिर हम दो संख्याओं को लेंगे। तो यहाँ एक संख्या आठ है तो आठ से आठ भाग लग जाएगा, कितनी बार में, एक बार में। तो यहाँ लिखेंगे एक और यहाँ लिखेंगे आठ, ठीक है। फिर हम इसे घटाएंगे, आठ में से आठ घटाएंगे क्या होगा, जीरो, यानी कट गया। तो आठ में से आठ भाग लग गया। अब क्या करेंगे, यहाँ जो सात है इसे नीचे उतारेंगे, तो सात को नीचे उतार लेंगे। अब हम आठ से सात में भाग लगाएंगे, क्योंकि यहाँ भी एक अंक है और यहाँ भी एक अंक है। तो देखते हैं कि आठ से सात भाग लगता है कि नहीं। तो दोस्तों सात जो है वो आठ से छोटा है तो भाग नहीं लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे कि ये जो भागफल है ना, इसमें हम एक जीरो लगा देंगे। भाग नहीं लगने के कारण हम भागफल में एक जीरो लगा देंगे। तो हम जैसे यहाँ एक जीरो लगाएंगे तो यहाँ जो ये पाँच है ना, इसे भी हम नीचे उतार सकते हैं। तो पाँच को नीचे उतारेंगे तो ये दोनों क्या हो जाएगा, पचहत्तर। तो अब देखिए आठ से पचहत्तर बड़ा है तो हम इसमें भाग दे सकते हैं। तो हम आठ से पचहत्तर में भाग लगाएंगे तो कितनी बार लगेगा, तो हम यहाँ आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे, देखेंगे पचहत्तर आता है कि नहीं, या हम इससे छोटी संख्या लेंगे। तो दोस्तों आठ के पहाड़ा में पचहत्तर नहीं आता है, लेकिन इससे छोटी संख्या आता है बहत्तर।
तो आठ का पहाड़ा कितनी बार पढ़ेंगे तो बहत्तर आएगा, नौ बार में। तो यहाँ लिखेंगे नौ और यहाँ लिखेंगे बहत्तर, आठ नौ में बहत्तर। अब घटा लेते हैं तो पाँच में से दो घटाएंगे तीन, सात में से सात घटाएंगे जीरो यानी कट गया। तो यहाँ तीन है। अब हम क्या करेंगे, ये जो चार है इसे नीचे उतारेंगे। घटाने के बाद हम ऊपर वाली संख्या को नीचे उतारेंगे। तो चार को नीचे उतारेंगे, ये हो जाएगा चौंतीस। फिर हम आठ से चौंतीस में भाग लगाएंगे तो कितनी बार लगेगा, तो आठ एकन आठ, आठ दूना सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ चौके बत्तीस, आठ पंचे चालीस, पाँच बार में चालीस आ रहा है तो हम चार बार में लगाएंगे, आठ चौके बत्तीस। तो यहाँ लिखेंगे चार और यहाँ लिखेंगे बत्तीस। अब घटाएंगे तो चार में से दो घटाएंगे दो, तीन में से तीन घटाएंगे जीरो यानी कट गया, घटा दिया। अब हम फिर से क्या करेंगे, ऊपर जो एक संख्या है तीन, इसे भी नीचे उतारेंगे तो कितना हो जाएगा तेईस। तो अब हम आठ से तेईस में भाग लगाएंगे तो कितनी बार लगेगा, तो आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे, तेईस आना चाहिए या इससे छोटी। तो आठ एकन आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, तीन बार में चौबीस हो रहा है जो तेईस से बड़ा है। तो हम आठ का पहाड़ा दो बार ही पढ़ेंगे तो आठ दूनी सोलह, तो यहाँ लिखेंगे सोलह। अब घटा लेते हैं तो तीन में से छः नहीं घटेगा तो हासिल लेंगे तेरह, तेरह में से छः घटाएंगे सात, तो यहाँ बाकी हो जाएगा एक, एक में से एक घटाएंगे जीरो यानी कट गया। तो यहाँ जो ये सात आया है ये है हमारा शेष फल, ठीक है, ये है शेष फल। और यहाँ जो एक जीरो नौ चार दो है ये है हमारा भागफल, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार हम इस भाग को हल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।